Hello students, I hope you are all doing good. तो रिसेंटली एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ फाइनेंशियली इकोनॉमिकली हमें पता चली कि इंडिया के जो Forex रिजर्व हैं वो अपनी पूरी हिस्ट्री में इंडिपेंडेंस से लेकर आज तक पहली बार 700 बिलियन डॉलर्स को क्रॉस किए हैं। आप सोचते होंगे कि भैया डॉलर्स में क्यों काउंट करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे Forex रिजर्व में यूएसए का डॉलर बहुत स्टोर किया हुआ है, कहीं ना कहीं वर्ल्ड इकॉनमी की एक अनकही करेंसी डॉलर है। पर चलो इसको छोड़ो, हम अमाउंट को रुपी में कन्वर्ट करेंगे। तो हमारे Forex रिजर्व पिछले हफ्ते 12 बिलियन डॉलर से बढ़े। आपको पता है आईएमएफ ने जो पाकिस्तान को लोन देना है वो 7 बिलियन डॉलर का, हमारे Forex रिजर्व 12 बिलियन डॉलर से बढ़े और अब टोटल ये हो चुके हैं 704.8 बिलियन डॉलर्स। ये है इंडिया के Forex रिजर्व। मैं आपको पूरा समझाऊंगा क्या कुछ होता है Forex रिजर्व में, हमारे Forex रिजर्व को बाकी उससे कंपेयर करें तो क्या बनता है, क्यों Forex रिजर्व ज़्यादा होना ज़रूरी है, सब समझेंगे। ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक आपको न्यूज़ आर्टिकल दिखा देते हैं। इंडियाज Forex रिजर्व स्वेल, मतलब बढ़े बाय साढ़े बारह बिलियन डॉलर से बढ़े पिछले हफ्ते में, और अब इसने 700 बिलियन डॉलर का जो मार्क है उसको क्रॉस कर लिया। अगर आप आज के हिसाब से, क्योंकि रुपी डॉलर का रेट रोज़ चेंज होता है, अगर आप आज के हिसाब से 700 बिलियन डॉलर्स को रुपी में कन्वर्ट करो तो बहुत बड़ी सी अमाउंट बन जाती है। मैं आपको बताता हूँ, देखो एक बिलियन 100 करोड़ होता है, एक बिलियन डॉलर 100 करोड़ डॉलर होता है। वन डॉलर चल रहा है 84 इंडियन रुपीस, तो एक बिलियन डॉलर हुआ 100 करोड़ को 84 से 8400 करोड़ रुपीस, ठीक है, 8400 करोड़ रुपए एक हुआ। 10 कितना हुआ, 84,000 करोड़ रुपीस, 10 बिलियन डॉलर। 100 कितना हुआ, 8.4 लाख करोड़ रुपीस, तो ये हुआ 100 बिलियन डॉलर। 700 कितना हुआ, 700 हुआ, ये लिखा ही हुआ है 58.8 लाख करोड़ रुपीस, ऑलमोस्ट 60 लाख करोड़ के Forex रिजर्व इस टाइम पे इंडिया के पास पड़े हैं। ये हमारा सेफ्टी मनी है, हमारा इमरजेंसी मनी है। ऐसा नहीं कि अब इसको यूज़ करने लग जाएंगे, इसको और बढ़ाएंगे, क्योंकि जितना आपका Forex रिजर्व ज़्यादा उतना ही फाइनेंशियली आपकी हेल्थ अच्छी। अगर आप आज किसी बैंक को बोलो ना कि ये हमारा प्रोजेक्ट है इसमें इन्वेस्ट करो, तो वो बोलेंगे इतना तो रिजर्व इंडिया के पास इन्वेस्ट कर देते हैं। तो आपको फाइनेंशियल हेल्थ के लिए अपने Forex रिजर्व को बड़ा रखना चाहिए। काफ़ी सारी कंट्रीज हैं इंडिया के आसपास की कंट्रीज देख लो, किसी का 5 बिलियन डॉलर, किसी का 10। अभी हालत अच्छी नहीं इंडिया के आसपास फाइनेंशियली बहुत सारी कंट्रीज की, इंडिया फिर भी फाइनेंशियली बहुत बेटर कर रहा है, ठीक है। अब हमारे Forex रिजर्व में आता क्या क्या, बेसिकली चार चीज़ें आती है। पहला होता है फॉरेन करेंसी एसेट्स, इसमें आपके डॉलर, पाउंड, येन, यूरो, मतलब दुनिया भर की जो हमने करेंसी रखी। पर आपको बताता हूँ, पूरे फॉरेक्स रिजर्व में मैक्सिमम जो सबसे बड़ा हिस्सा है वो डॉलर्स का ही होता है। बाकी चीज़ें भी हैं और करेंसी भी है, गोल्ड भी है, पर सबसे बड़ा हिस्सा तो डॉलर का होता है। पर हम धीरे धीरे डॉलर को कम कर रहे हैं, बाकी दुनिया की करेंसीज थोड़ी बहुत बढ़ा रहे हैं, गोल्ड बढ़ा रहे हैं, एसडीआर बढ़ा रहे हैं। मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो फॉरेन करेंसी एसेट जो सबसे बड़ा हिस्सा रखती हैं उसमें भी सबसे ज़्यादा डॉलर, ठीक है। सेकंड पे गोल्ड, गोल्ड तो हम बढ़ा ही रहे हैं क्योंकि एक चीज़ कर रहे हैं हम इंडिया में, डी डॉलराइजेशन, डॉलर को छोड़ो और चीज़ों में इन्वेस्ट करो। तो गोल्ड एक बहुत ही बेटर ऑप्शन है क्योंकि गोल्ड पूरी दुनिया में एक्सेप्टेबल है, प्राइस डाउन नहीं जाता, बढ़िया है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स और रिजर्व पोजीशन ये दोनों आईएमएफ के द्वारा होते हैं। स्पेशल ड्राइंग राइट्स पता है क्या होता है? ये एक तरह से आप कह लो आईएमएफ की एक करेंसी होती है, या फिर आईएमएफ के द्वारा एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट अनाउंस किया गया है जो दुनिया की बड़ी बड़ी करेंसी से जुड़ा हुआ है। अगर हमारा फॉरेक्स रिजर्व इतना है तो उसमें एसडीआर और रिजर्व पोजीशन कितना होगा? मुश्किल से इतना, बस बाकी सारा हमारा फॉरेन करेंसी एसेट्स और गोल्ड में आता है, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाए इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व के कितने सेक्शन होते हैं, चार होते हैं। फॉरेन करेंसी एसेट जिसमें दुनिया भर की हम करेंसी रखते हैं, मतलब स्टेबल, डॉलर, यूरो, पाउंड, ये सब। गोल्ड, गोल्ड रखते हैं। स्पेशल ड्राइंग राइट्स एक स्पेशल टाइप की करेंसी या एक स्पेशल टाइप का फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है आईएमएफ के द्वारा। और रिजर्व पोजीशन ये तो बहुत छोटा सा होता है, रिजर्व पोजीशन ये भी एक आईएमएफ का इंस्ट्रूमेंट है। ये आप दोनों ये याद रखना कि आईएमएफ के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, इनमें भी हम थोड़ा बहुत थोड़ा सा इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, ठीक है। अगर हम अपने फॉरेक्स रिजर्व को दुनिया से कंपेयर करें तो सबसे स्ट्रॉन्ग दुनिया के फॉरेक्स रिजर्व इस टाइम पे हैं चाइना के पास। मैं आपको बताता हूँ, हम 700 बिलियन डॉलर पे हैं, वो है तीन हज़ार, ऑलमोस्ट तीन हज़ार दो सौ अठासी बिलियन डॉलर, मतलब 3288 बिलियन डॉलर पे, या फिर इसको बोल सकते हैं 3.2 ट्रिलियन डॉलर। उनके फॉरेक्स रिजर्व 3.2 ट्रिलियन डॉलर पे। अगर हमारे ट्रिलियन में लिखने हो तो 700 को आप लिख सकते हो 0.7 ट्रिलियन डॉलर। तो चाइना ने तो एक अलग ही लेवल पे रिजर्व्स रखे हैं। आप देखते हो कि चाइना कई बार पाकिस्तान को लोन दे देता है, कई बार अफ्रीका में किसको लोन देता है, यहीं से देता है, ठीक है। क्या चाइना के पास भी गोल्ड है? बिल्कुल, चाइना के पास भी एक बहुत अच्छा गोल्ड का रिजर्व उन्होंने रखा हुआ है, हमने भी रखा हुआ है। और कौन कौन है चाइना के बाद सेकंड नंबर पे? तो इंडिया से ऑलमोस्ट डबल ही मान लो जापान है 1235 बिलियन डॉलर पे। फिर स्विट्जरलैंड इंडिया से थोड़ा ही आगे, अगला जो इंडिया बीट करेगा वो स्विट्जरलैंड को करेगा। हम 700 बिलियन डॉलर पे, वो 800 पे। रशिया हमसे नीचे, Taiwan, Saudi, Hong Kong, South Korea, Singapore, Brazil, Germany, और थर्टींथ रैंक पे आता है यूएस। अब ये बड़ा हैरान वाली बात है कि भाई यूएसए के फॉरेक्स रिजर्व इतने कम क्यों है? क्योंकि यूएसए को फॉरेन करेंसी एसेट रखने की तो जरूरत ही नहीं है, क्योंकि डॉलर तो उनकी खुद की करेंसी है। तो यूएसए रखता क्या? गोल्ड। तो यूएसए का जो भी है ना, सब कुछ ही गोल्ड में। ये देखो, ये यूएसए के टोटल फॉरेक्स रिजर्व है, इसमें से अगर गोल्ड माइनस कर दो तो कुछ भी नहीं बचा यूएसए के पास। हमारे टोटल फॉरेक्स रिजर्व ये है और गोल्ड माइनस करो तो एक अच्छी खासी अमाउंट हमारे यहाँ बन जाती है, ठीक है। तो यूएस जो है Gold, special drawing rights, इन सब में ज़्यादा इन्वेस्ट करता है। हम लोग मजबूरी में यूएसए का डॉलर भी बहुत ज़्यादा रख लेते, ठीक है। तो इसके साथ एक छोटा सा अपडेट था कि इंडिया ने पहली बार 700 बिलियन डॉलर के Forex रिजर्व को टच किया। मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना के आपको पूरा Forex रिजर्व समझा देते हैं। हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए Forex रिजर्व होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी कुछ इंपोर्ट करते हैं maximum dollars, maximum payment dollars में होती है, ठीक है। मिलेंगे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.